हेलो फ्रेंड्स, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो थोड़ा सा हट कर के है, राशियों से बाहर हम निकल रहे हैं। इस टॉपिक में आज हम देखेंगे कि जो कुंडली में बहुत अच्छे कई बार कॉम्बिनेशंस होते हैं लेकिन वो उसके रिजल्ट्स क्यों नहीं मिल पा रहे हैं, क्या कारण होते हैं वो। जैसे कि किसी की कुंडली में अगर हम देखते हैं उसको Pitra dosh तो नहीं है, या putra dosha तो नहीं है, या Brahma hatya का दोष तो नहीं है। तो अगर ये दोष आपकी कुंडली में होंगे तो आप जो है अच्छे प्लैनेट्स के रिजल्ट्स भी नहीं ले पाएंगे। आपको प्लैनेट्स अपने अच्छे रिजल्ट्स दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा में नहीं दे पाएंगे, क्योंकि उसमें एक कर्ज है। पूर्व जन्म का कोई आपके प्रारब्ध का आपके ऊपर कोई एक ऋण है जो आपको चुकाना होगा, उसके बाद ही वो प्लैनेट्स अपने रिजल्ट्स देंगे। और उसी के साथ साथ एक दूसरा टॉपिक जिस पे हम डिस्कशन करेंगे थोड़ा फिलोसॉफिकल है कि जो ये दोष होते हैं या जो भी कष्ट कलेश हम आपको हम हमारी जन्म कुंडली में लिखे होते हैं, ये हमें किस लेवल पर झेलने पड़ते हैं, कि क्या उसकी कौन सी एक मैनिफेस्टेशन का लेवल है जहां हम उसको झेलते हैं। जैसे कि क्या वो शारीरिक रूप पर हम झेलते हैं या मानसिक रूप पर, या डिफरेंट और भी कोई लेवल्स हैं, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। और लास्ट में वीडियो के मैं आपको जो है वो शिवलिंग की जो उत्पत्ति हुई थी वो किस नक्षत्र में उसका क्या संबंध है और क्या उसके पीछे की स्टोरी है, वो लास्ट में बताऊंगा। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले फिर वही आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, those who are new to my channel please do like, share and subscribe the channel, और so that you will receive the latest notifications of the videos. So let's begin the video. तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारी जन्म कुंडली में जो है वो दिखाती क्या है कि हम हैं क्या। जो भी कष्ट क्लेश की बात की गई है कि आपकी जन्म कुंडली में आपको ये कष्ट मिलेंगे या आपको प्रताड़ना झेलनी पड़ेगी, तो वो है क्या। सबसे पहले तो हमें डिफाइन करना पड़ेगा who am आई, मैं हूँ कौन। Am I body, am I soul, am I name और एम आई माइंड। क्या मैं ये चीज़ हूँ, और I am the combination of all these entities, कि क्या हम इन सभी का मिश्रण जो है वो मैं हूँ। तो उसे समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो ये प्लैनेट्स के इफेक्ट्स होते हैं ये डिफरेंट लेवल्स पर होते हैं। तो जैसे हमारे शरीर को पंच महाभूतों में जो डिवाइड किया गया है, जो पंच शीट्स है हमारी, एक रियल्म्स है, जो सबसे इनर रियल्म्स है, जिसको हम अगर हम बाहर से शुरू करते हैं, जो बाहरी जो हमारा है वो हमारा है सबसे पहले अन्नमय कोश, उसके बाद है प्राणमय कोश, उसके बाद मनोमय कोश, उसके बाद ज्ञानमय कोश, और सबसे जो इंटरनल है वो है आनंदमय कोश, जहाँ पर स्पिरिचुअल ब्लिस है, where there is a perfect happiness, जहाँ पर एक बार जो खुशी आपको मिल गई वो फिर अतृप्त नहीं होते, वो कंटिन्यू रहती है। नहीं तो अदरवाइज जैसे आप एक एग्जाम्पल लीजिए कि आप रसगुल्ला खाते हैं तो रसगुल्ले का स्वाद तभी तक है जब तक आपने उसको खाया, उसके बाद वो भूल जाते हैं। लेकिन जब जब आप आपकी कॉन्शियसनेस इस लेवल पे डेवलप हो जाती है या सोल की डेवलपमेंट इस लेवल पर है कि जब आप आनंदमय कोश लेवल पे पहुंच गए तो फिर आपका वो जो सुख है वो शाश्वत हो जाता है, उसका क्षय नहीं होता। तो that is realm of perfect happiness, perfect bliss. और उसके बाद जो ज्ञानमय कोश है, that is the kosh of the intellect, जहाँ पे इंटेलेक्ट काम करती है। तो वो इंटेलेक्ट भी जो है वो भौतिक जगत वाली इंटेलेक्ट नहीं है, वो वो ट्रूथ की और एक तरह से स्पिरिचुअल ब्लिस की जो है वो इंटेलेक्ट है। उसके बाद हमारे पास ज्ञानमय कोश आता है, जो थर्ड लेवल पर इन बाहर अंदर से हम चल रहे हैं। जैसे सबसे पहले हमने आपके पास आनंदमय कोश की बात की, उसके बाद आपके ज्ञानमय कोश की बात की, फिर अब हम कर रहे हैं आपके प्राण की। तो मन जो है वो that is mind, जो डिजायर्स जो भी है वो हमारे उस लेवल से देखे जाएंगे। और उसके बाद हमारे पास आ जाएगा उसमें जो है वो हम फिजिकल बॉडी के रूप में हम अपने आप को देखते हैं कि क्या हम अचीव करना चाह रहे हैं। और इस लेवल पे मैक्सिमम पेन्स होती हैं, जो भी हमारे जो, जो आपके पास कुंडली में जो भी दोष होते हैं या जो, जो भी सैटर्न की अगर बात की जाती है कि सैटर्न की आपको नेगेटिव इंपैक्ट्स मिलेंगे या मंगल का नेगेटिव इंपैक्ट्स है या कोई भी और planets, Rahu Ketu, malefic planets, तो वो ये जो दो लेवल्स पर है, क्योंकि हमारी सोल इतनी डेवलप नहीं हुई है, तो वो जो आनंद, जो आपका अन्नमय कोश है और प्राणमय कोश है और कुछ हद तक मनोमय कोश की मेंटल लेवल पर भी जो mental pain and agony which we feel when we are under the influence of this malefic planets, so these are the realms where we feel, where we feel the pain या और भी किसी भी तरह का कष्ट कलेश। तो इन सभी का उत्तर जो है वो उपनिषद में है कि यहाँ कहाँ हमें इस तरह से देखना है, किस, किस चार्ट के, किस डी लेवल पे हम उसको आपको देखेंगे, किस डिविजनल चार्ट पे हम उसको देखेंगे, ये हमारे को उपनिषद से पता लगता है। जैसे कि हम बात करते हैं कि आपका फिफ्थ हाउस जो है, तो फिफ्थ हाउस को एक प्रोक्रिएशन का हाउस या हाउस ऑफ क्रिएटिविटी कह दिया जाता है, लेकिन उसके साथ उसके तो बहुत सारे वो आपके मैनिफेस्टेशंस के लेवल्स हैं, या आप यूँ कह सकते हैं कि उसके बहुत सारे आयाम हैं। जैसे कि वो फिजिकल लेवल पे तो ठीक है, वो प्रोक्रिएशन बताता है कि वंश वृद्धि की बात फिफ्थ हाउस से देखी जाती है कि आपकी क्रिएटिविटी है, वो जो फिजिकल, जो आपकी internal manifestation on the outer world जो आप दिखाते हैं किसी भी रूप में, चाहे वो आप चित्र बनाते हैं, मूर्ति कला है, आप कुछ लिख रहे हैं, स्पोर्ट्स करते हैं, तो वो सब आपकी इंटरनल मैनिफेस्टेशन बाहर जब दिख रही है वो फिफ्थ हाउस से है फिजिकल लेवल पर।
उसके बाद हम इमोशनल लेवल पे बात करते हैं, तो इमोशनल लेवल पे हम यहाँ से देखते हैं कि आपकी लाइकिंग्स क्या है, प्रेम प्रसंग है ना, लव हो गया आपका, रोमांस हो गया, आपकी रिजुविनेशंस हैं, तो वो सब वो भी इसी फिफ्थ हाउस से देखी जाती है, राइट। उसके बाद जो हमारे पास इंटेलेक्चुअल प्लेन्स भी यहीं पर ही आता है। इंटेलेक्चुअल प्लेन में कॉन्शियसनेस की बात होती है, माइंड की होगी या हायर एजुकेशन की बात होती है, तो वो भी फिफ्थ हाउस से देखा जाता है। और जो आउटर एक मैनिफेस्टेशंस भी फिफ्थ हाउस से जुड़ी हुई है वो है पूर्व पुण्य और या मंत्र सिद्धि, ये सभी यहाँ से देखी जाती हैं। तो फिफ्थ हाउस का जो है वो बहुत बड़ा रोल है। और जैसे मैंने आपको कहा कि जो भी दोष होंगे वो आपकी जन्म कुंडली के डिफरेंट डिफरेंट भाव से होते हैं, लेकिन फिफ्थ हाउस का उसमें एक बहुत बड़ा रोल है। अब हम बात करते हैं कि जो फिफ्थ हाउस जो है ना वो स्पिरिचुअल ट्रायंगल का बहुत इंपॉर्टेंट हाउस है। अगर आप यहाँ चार्ट देख रहे होंगे तो जो शिव तत्व, जो जो स्पिरिचुअलिज्म का एक ट्राइन है शिव तत्व वाला, जिसमें आपका ऊपर से नीचे को बेस उसका नीचे है और जो उसका एज है वो ऊपर की तरफ, वो शिव तत्व है। तो उसमें आपके पास जो प्रथम भाव, पंचम भाव और नवम भाव का रोल होता है। और शिव तत्व जो फेमिनिन शेप है आपके पास, जिसमें बेस ऊपर है और उसका जो एज है वो नीचे की तरफ है, वो पार्वती तत्व है या प्रकृति तत्व है, जहाँ सृजन होता है, जो फीमेल की बॉडी शेप भी इस तरह से होती है। तो ये ये ट्राइन्स है स्पिरिचुअलिज्म के मैनिफेस्टेशंस के। तो जो आपके पास सबसे पहले जो Pitra dosh लगता है वो आपके फिफ्थ हाउस से रिलेटेड इवेंट्स अगर होगा तो आपको Pitra dosh फिफ्थ हाउस से देखना पड़ेगा। और उसके बाद नाइन्थ हाउस, नाइन्थ हाउस हमारे ब्रह्म, जो हमारे, क्योंकि ब्रह्म दोष कोई हमें लगा होगा ना, तो वो हमारा नाइन्थ हाउस से देखा जाता है। और उसके बाद विष्णु दोष जो होगा वो लगन से देखा जाता है। तो जो फिफ्थ हाउस है वो एक तरह से शिव जी की जो आपके ऊपर कर्स है या रुद्र का जो आपके ऊपर दोष है वो वहाँ से देखा जाएगा, और ब्रह्म नाइन्थ से और फर्स्ट हाउस से आपका विष्णु दोष देखा जाएगा। अब इन दोषों का परिहार करने के लिए जो है वो डिफरेंट तरीके हैं कि किस तरह से उसका परिहार कर सकते हैं। सभी के लिए रेमेडीज एक जैसी नहीं होती हैं। जैसे कि अगर हम फिफ्थ हाउस Pitra dosh की बात करते हैं, जहां से मेरे को लगता है या रुद्र का दोष है, तो उसमें अगर आपकी अग्नि तत्व की राशियां आ रही है, जैसे कि आपके पास मेष राशि, सिंह राशि या धनु राशि आपकी फिफ्थ हाउस में आ रही है, तो आपको जो है वो फायर से रिलेटेड कोई ना कोई इवेंट्स करना चाहिए। जैसे कि आप यज्ञशाला बना दीजिए, है ना, यज्ञशाला जहाँ हवन कुंड होते हैं, या आप जहाँ कहीं फायर रिचुअल्स होते हैं वहाँ आप जाइए, वहाँ हवन कुंड में आहुतियाँ दीजिए, है ना। आपने specially if you if you have observed these things, those Jews, they have the fire temple. They frequently visit to their fire temple to, to pay obeisance on their uh, temples, है ना, synagogues which they call. तो वहाँ वो they worship the fire, तो वो फायर वर्शिप का उनका एक बहुत बड़ा रोल है।
और वो उनके ट्राइन का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट भी है ये वाला वन फाइव नाइन वाला। और उसके बाद अगर आपके फिफ्थ हाउस में पृथ्वी तत्व की राशि है, ठीक है, टू सिक्स टेन मतलब कि टॉरस हो गया, आपका वर्गो साइन हो गया और आपका कैप्रिकॉन साइन अगर आपका फिफ्थ हाउस में है, तो आपको क्या है पृथ्वी तत्व से रिलेटेड काम करने हैं। जैसे कि आप आ, किसी मतलब धर्मशाला या सराय का निर्माण कर दीजिए जहां पर लोग आए, मतलब जिस एक स्टेबल बेस बना दीजिए। पास्ट टाइम में तो जो पुराने ज़माने में तो कहा जाता है कि आप चबूतरा बना दीजिए। चबूतरा मतलब एक पेड़ के नीचे जहां लोग गर्मियों में बैठते हैं, या कोई भी आपका जो कोई क्या बोलते हैं उस कोई गेस्ट जा रहा है, या जो पथिक होता है मतलब कि वॉन्डर्स है या कोई भी यात्री वहां से गुजर रहा है, तो वो उस पेड़ की छांव के नीचे जो आराम करता था। तो आज की डेट में उसकी जो है वो फॉर्म्स ले ली है हमारी। आप वहाँ पे कोई पार्क में कोई बेंच लगवा दीजिए, है ना, रॉट आयरन का बेंच लग जाए या आपका सीमेंटेड कोई बेंच है या किसी भी तरह की कोई बैठने की व्यवस्था आप कर दीजिए, तो आपका पृथ्वी तत्व से रिलेटेड जो होगा वो हो जाएगा। उसके बाद आपके पास वायु तत्व की बात आती है। तो वायु तत्व के लिए आपके पास अगर आपके पास मिथुन राशि वहां पर है और लिब्रा साइन वहां पर है या आपका कुंभ राशि वहां पर है, तो आपको जो करना है वो किसी मंदिर में ना कि मूर्ति की प्रतिष्ठा करनी है, है ना, या मूर्ति की प्रतिष्ठा हो रही है तो वहां पर ना दान दे दीजिए। जब वो प्राण प्रतिष्ठा उसमें की जाती है ना, तो वहां पर आपको अपना योगदान वहां दे देना चाहिए। और उसी तरह से जब जल जल तत्व की बात होती है तो आपको कहीं ना कहीं कोई कुएं खुदवा दीजिए या वाटर की वो कर दीजिए। जैसे आज की डेट में आप कहीं एक्वा गार्ड लगा दीजिए, किसी हॉस्पिटल में आप ये फैसिलिटीज़ दे दीजिए, किसी स्कूल में आप डोनेट कर दीजिए ना, वाटर की जो प्यूरिफिकेशन से रिलेटेड जो भी है, मतलब पानी से रिलेटेड आप रेमेडीज़ यहाँ कीजिए, तो ये आपको फिफ्थ हाउस के जो Pitra dosh होंगे वो यहाँ से निकल के आएंगे। और जब आपके पास, मैंने आपको कहा ब्रह्म, जो आपको ब्रह्म दोष लगा होगा या आपका जो पिता से रिलेटेड कोई भी दोष है वो नाइन्थ हाउस से देखा जाएगा, तो वहां पर जो आपको करना है, वहां पर जैसे आप विष्णु के मंदिर में जाते हैं तो वहां पर आप क्या कीजिए कि शंख का दान कर दीजिए, है ना, शंख या स्फटिक की माला होगी या रुद्राक्ष की माला, वो आप किसी ब्राह्मण को आप दे दीजिए, पंडित जी को वहां दे दीजिए। और उसी तरह से अगर आप शिव मंदिर जाते हैं तो वहां पर आप जो शिव जिसमें पत्थर घिसा जाता है, चंदन की लकड़ी हो गई है ना, जिसको निरशा कहा जाता है, जिसपे वो घिसा जाता है, वो दान कर दीजिए, तो वो नाइन्थ हाउस से रिलेटेड आपके वो हो जाएंगे। उसी के साथ अगर आपको Brahma hatya का दोष भी लगा हुआ, वो लगन से देखा जाएगा कि आपको अगर Brahma hatya का दोष है कि आपने किसी पास्ट लाइफ में किसी, ये देखने का तरीका ये है कि आपके वहाँ malefic planets होंगे, वो डी नाइन चार्ट में भी उसकी पोजीशन बहुत डेबिलिटेटेड होगी, है ना, अष्टक वर्ग में उसके नंबर्स बहुत कम होंगे अगर इस इन हाउसेज में बैठे हुए प्लैनेट्स की बात करें, या इनके लॉर्ड सिक्स एट ट्वेल्व हाउस में चले गए हैं, या वो किसी मैलेफिक इन्फ्लुएंस में है, तो यहाँ से हमें मालूम होता है कि ये दोषिस हमारी कुंडली में है कि नहीं है, और इन दोष की वजह से बड़े से बड़ा राजयोग भी निष्फल हो जाता है। तो आप ये प्लीज़ अपनी जन्म कुंडली में चेक करवा लें।
कि कहीं आपकी जो है वो ग्रोथ, चाहे वो आपकी मटेरियलिस्टिक प्लेन पर हो चाहे स्पिरिचुअलिस्टिक प्लेन पर हो, वो कहीं रुक तो नहीं रही है। तो वो सब इसी चीज़ से देखा जाएगा। तो मैं Brahma hatya की बात कर रहा था, तो उसके लिए जो सबसे बेस्ट रेमेडीज़ होती है वो आपके पास है, क्योंकि ये वंश वृद्धि भी रोक देता है, है ना, उनकी प्रोजनी नहीं होती है। तो गन्ना और केले का पेड़ बहुत बड़ा महत्व बताया गया है। आप केले का पेड़ लगाइए, क्योंकि केले के पास, केले का पेड़ जहाँ लगता है ना, वहाँ उसके पास वाटर रिटेंशन बहुत कैपेसिटी है, वाटर वहाँ बहुत ज़्यादा रहता है उस एरिया में। तो क्योंकि वाटर बहुत कंज्यूम करता है, तो आप जो है केले का पेड़ लगा दीजिए। और उसी के साथ साथ एक दूसरी रेमेडीज़ होती है गन्ने का, क्योंकि गन्ने का बहुत बड़ा रोल है। और क्योंकि गन्ना उस पॉइंट पे होता है जहाँ सन की बहुत ज़्यादा रेज होती है, जहाँ काफ़ी गर्म एरिया में गन्ना होता है। तो गन्ने का जब आप पेड़ लगाएँगे तो आपका नेचुरली जो होगा ना, वो सन बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। और सन क्रिएटिविटी का हाउस है, आपका क्रिएटिविटी का प्लेनेट है, fifth house Leo is sign of creativity. तो आपकी कोई प्रोजनी से प्रॉब्लम्स है, है ना, तो जो Brahma hatya पे आपके दोष लगा हुआ है तो वो गन्ने के उससे होता है। शिवलिंग पे भी जो है वो गन्ने का रस चढ़ाया जाता है, तो जो बॉडी में वाइटेलिटी है, रस जूसेस है, वो वहीं से मिलते हैं। तो आप खुद भी गन्ने का सेवन कीजिए और शिवलिंग पर भी गन्ने का जूस चढ़ाइए, तो यहाँ से इन रेमेडीज़ को करके आप काफ़ी अच्छा प्रभाव ले सकते हैं। अब मैं बात करूंगा शिवलिंग की, तो आप एक चीज़ को नोट कीजिएगा कि जो हमारे शंकराचार्य जी ने जो शिवलिंग के जो स्थापना की गई है, चाहे वो बद्रीनाथ से लेकर केदारनाथ से नीकर लेकर के नीचे तक जो है वो एक लाइन पर है, वो 78 और 79 डिग्री का जो हमारा लॉन्गिट्यूड है उस ही लॉन्गिट्यूड पर उनकी स्थापना की गई है। और जैसे मैंने आपको कहा कि यज्ञशाला का निर्माण करवाना है तो वो आग्नेय कोण में कराना है। आग्नेय कोण जो होता है वो हमारा south east corner of the house होता है या south east corner of the globe होता है। साउथ ईस्ट कॉर्नर इसलिए है क्योंकि आपकी नॉर्थ वेस्ट से विंड ब्लो करती है, क्योंकि लो प्रेशर एरिया जो क्रिएट होगा वो आपका साउथ ईस्ट पे क्रिएट होगा, क्योंकि वह सन की रेज ज़्यादा है। तो आपके पास हाई प्रेशर जोन से लो प्रेशर की तरफ विंड ब्लो करेगी, तो इसलिए वहाँ अग्नि जलती थी। इसीलिए हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने जो आग्नेय कोण रखा है वो आपका साउथ ईस्ट में रखा है। और जो आपका नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर है that is वायव्य कोण, जहाँ से वायु का फ्लो होता है। तो थोड़ा सा ये आपके पास इस तरह से हम इसको देखते हैं कि क्या ये चीज़ें बतला रही हैं। अब उसके बाद मैंने आपको कहा था कि मैं आपको बतलाऊंगा कि शिवलिंग की उत्पत्ति किस तरह से, शिवलिंग का उत्पत्ति कहाँ से हुई और क्या उसका रोग है। तो सबसे पहले तो आप उसके पीछे की एक स्टोरी सुन लीजिए। ये आपकी त्रेता युग की बाग है, बात है, जब शिवजी जंगलों से सप्तऋषियों के पास पहुंचे तो सप्तऋषि की फैमिलीज जो वहाँ थी, तो वो तो शिवजी जो थे वो मलंग थे, वो बिल्कुल निर्वस्त्र होकर के वहाँ आए, तो उनका लिंग इरेक्टेड था। तो वहाँ की जो स्त्रियाँ थी वो उनके प्रति मुग्ध, मंत्रमुग्ध हो गई, तो उनसे उनको श्राप दे दिया जो सप्तऋषि ने थे कि आपका ये लिंग कट जाए। तो उसके बाद शिवजी ने उसे एक्सेप्ट कर लिया, वो शिवलिंग गिर गया।
उसके बाद Brahma जी ने उन सब ऋषियों को कहा कि ये आपने बहुत बड़ा दोष कर दिया है और इसका निर्माण तभी हो सकता है अगर आप शिव जी की आराधना करेंगे। तो शिव जी का वो शिवलिंग के रूप में उन्होंने वहां से पूजन स्टार्ट किया। तो ये सारी चीज़ें थी, ये पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में होती है। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में ही शिवलिंग का जो है था वो निर्माण हुआ था, मतलब शिव, शिव जी के बॉडी पार्ट्स को वहां से निकलना पड़ा था। तो ये शिवलिंग की उपासना पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र से देखी जाती है। तो जब भी किसी का मैलेफिक इन्फ्लुएंस में होगा तो उसको रेमेडीज दी जाती है कि वो शिवलिंग पर जल चढ़ाए और साथ ही साथ गन्ने का रस भी वहाँ वो डाले। तो आज हमने डिफरेंट लेवल्स पर इसको देखा कि किस तरह से हम रेमेडीज़ कर सकते हैं। अगर राहु केतु की रेमेडीज़ होती हैं तो क्योंकि राहु आपका ऊपर की तरफ धड़ है तो उसमें कहते हैं कि आप जो है वो अगरबत्ती जलाइए, धूप जलाइए, है ना, क्योंकि वो धुएं का उसका रूप है तो वो धूम्र रूप में ऊपर की तरफ जाएगा। केतु आपका ट्रायंगुलर शेप में है तो उसकी रेमेडीज़ कहा जाती है कि आप फ्लैग लगाइए, है ना, कीर्ति देता है, ध्वज कीर्ति योग। तो केतु की रेमेडीज होती है कि और आप फ्लैग लगाइए, लेकिन फ्लैग भी आपको ट्रायंगुलर शेप में लगाना है, है ना, ट्रायंगुलर शेप में। जैसे आप देखते होंगे कि जो शिवाजी का जो फ्लैग था वो ट्रायंगुलर शेप में था और जो हमारा इंडिया का फ्लैग है वो आपका रेक्टेंगुलर फॉर्म में है। तो तिकोना झंडा आपने लगाना है, केतु की रेमेडीज वहां से होती है। उसी तरह से जैसे अगर आपका पंचम फिफ्थ हाउस में अगर सूर्य का कोई दोष आपको आ रहा है तो आप जो है बचपन से आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कीजिए, है ना, सूर्य से रिलेटेड जो भी रेमेडीज आप वहाँ कीजिए तो उसका फल मिलेगा। एक और बात, हमारे जन्म कुंडली में एक जो जन्म का नाम होता है वो गुप्त नाम होता है, उसको बताना नहीं होता है। वो जन्म नक्षत्र के हिसाब से हो सकता है या कोई भी आपका गुप्त नाम रखा जाता है। और कहते हैं कि उसी गुप्त नाम की एंट्री जो है वो चित्रगुप्त ने की होती है। जो आपका यमलोक में यम का जो रिप्रेजेंटेटिव है, जो हमारे लेखा जोखा लिखता है, तो वो हमारा गुप्त नाम जो होता है वो उसको एंट्री करता है। तो वो गुप्त नाम सबको नहीं बताना होता है। पब्लिक डीलिंग का नेम डिफरेंट है, गुप्त नाम जो कुंडली में हो उसे आप सीक्रेट रखें। और उसी तरह से जब चंद्रमा की आपके फिफ्थ हाउस में कोई मैलेफिक इन्फ्लुएंस हो तो आपको जो है वो कुंवारी कन्याओं का जो आप किसी भी रूप में उनका पूजन कीजिए, ठीक है। मंगल का दोष आ रहा हो तो आप मुरुगन की पूजा कीजिए, हनुमान जी की आराधना कीजिए, है ना, हनुमान रुद्राष्टक हनुमान का जो है वो आप कीजिए वहाँ पर। बुध का दोष आ रहा हो तो आप विष्णु की आराधना कीजिए, विष्णु सहस्त्र नाम हो गया, नारायण कवच स्पेशली बहुत पावरफुल है तो आप उसका पाठ कीजिए। शुक्र का हो रहा हो, वीनस का, वीनस का तो आप जो है वो देवी किसने देवी के रूप में उपासना कीजिए। गुरु का हो रहा हो तो आप दत्तात्रेय की आराधना कीजिए। और किसी भी अपने कोई पुराने जो बुजुर्ग ब्राह्मण हो उनको धोती जनेऊ दान कीजिए आप वहाँ पर, है ना। और सैटर्न के लिए तो किसी भी वर्किंग क्लास, लेबर क्लास के लोगों को आप सैटरडे वाले दिन मिठाई बांटिए और सैटरडे को आप पीपल के पेड़ के नीचे तिल का और तेल का जो है वो दीपक जलाइए, है ना। और उस दिन खास करके आप पीपल के वृक्ष की वहाँ जाके पानी चढ़ा करके उसमें जो ऑक्सीजन निकलती है वो आप लीजिए। राहु केतु के मैंने उपाय आपको बता ही दिए।
अभी मैं आपको बता रहा था कि जो इसके उपाय के डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स होते हैं, जैसे कि आप देखिए कि थर्ड हाउस जो होता है ना, थर्ड हाउस से हमारे सब जो अचेतन मन की बात करता है ये, मतलब किसी, अगर किसी के अंदर जेलस की फीलिंग्स हैं, वो क्या है बाहर वो तो नहीं शो हो पा रही, लेकिन वो अंदर दिखती जो होगी तो वो आपके थर्ड हाउस से उसको पता लग जाएगा कि उसके अंदर की फीलिंग, अगर वो malefic planet होंगे ना तो उसके अंदर जेलस की फीलिंग रहेगी, दूसरे के प्रति कुदृष्टि या दूसरे को देख करके वो उसका मन खुश नहीं होगा, क्योंकि लगन अगर हमारा चेतन है तो थर्ड हाउस हमारा अचेतन मन है, और अवचेतन मन जो है वो आपका सिक्स्थ हाउस से देखा जाता है। मतलब आपने देखा होगा कई बार अब कई लोग अपनी जो, जो मतलब ये अवचेतन मन जो मतलब कॉन्टिन्यूसली चल रहा है, सुप्त अवस्था में भी वो चलता रहता है, तो कई लोग किसी को अपने मुंह से बुरी बात बोल देते हैं तो वो सिक्स्थ हाउस से देखा जाता है। तो अगर किसी के सिक्स्थ हाउस में malefic planet होगा और वो अच्छी स्टेट में होगा, क्योंकि राजयोग भी बनाता है सिक्स्थ हाउस, तो वो किसी को कोई बुरी बात कड़वी बात कहेगा तो उसकी बात वो लग जाती है। और उसके बाद जो पराचेतन मन की बात होती है वो नाइन्थ हाउस से देखी जाती है, जहां पर हमारे को कोई डिवाइन जो होता है वो सिग्नल मिलते हैं। तो जिस तरह से आपने देखा होगा कि मैंने आपको धनिष्ठा नक्षत्र में बतलाया था कि जो भीष्म पितामह थे, जब भी उनको कोई प्रॉब्लम्स आती थी या कोई भी उनको सोल्यूशन चाहिए होता था, whenever he feel likes to consult about the remedies which he has to perform, then he simply goes to the Ganga. वो गंगा जी के पास चले जाते थे और वहाँ उनसे वो he discuss his problems and then ask for the solutions. तो वहाँ से उन्हें वो सोल्यूशन मिलते थे। तो वो उसका मतलब है कि आपको कोई डिवाइन की तरफ मुड़ना होगा, जैसे आप चाहे वो एक एकांत जगह में चले जाएं, फॉरेस्ट में, या कहीं आपके घर के छत है, तो वहाँ पे आप अपने इन्वायरमेंट से या कॉस्मोस से बात कीजिए, ब्रह्मांड से, तो वहाँ से आपको सोल्यूशंस मिलेंगे, सिग्नल्स वहाँ से प्राप्त होंगे। तो इस तरह से ये रेमेडीज़ के डिफरेंट लेवल्स आज हमने देखे और हमने समझने की कोशिश की कि जो ये दोष होते हैं या जो कष्ट होते हैं वो किस लेवल पर मैनिफेस्ट होते हैं, कि क्या वो हमारे अन्नमय कोश पे हो रहे हैं, वो प्राणमय कोश पे हो रहे हैं, मनोमय कोश पे हो रहे हैं, ज्ञानमय कोश में हो रहे हैं कि आनंदमय कोश में हो रहे हैं। तो that depends upon the evolution of the soul and and the growth of your mental faculty. तो वो वहाँ से देखा जाएगा। अगर आप लोअर लेवल पे आपकी डेवलपमेंट है तो आपको फिजिकल लेवल पे उसकी मैनिफेस्टेशन देखनी पड़ेगी, तो पेन और एग्नी आपकी उस तरह से देखी जाती है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। So if you like the video then like, share and subscribe the channel. Thanks for.